दोस्तों हर इंसान को रोज 2000 से 2500 तक कैलोरी की जरूरत होती है ताकि वो दिन भर एक्टिव रह सके जिसमें आपका तीन वक्त का खाना इंक्लूड होता है पर क्या आप जानते हैं कि एक सिपाही को यानि कि हमारे बॉर्डर पर तैनाज जो सैनिक हैं उन्हें एक दिन में कम से 4,000 कैलोरी की जरूरत होती है ताकि वो 2400 घंटे उसी एनरजी के साथ अपनी ड्यूटी सर्फ कर सकें हम सबने ये कहावत तो सुनी है कि भूखे पेट ना भजन गोपाला जब भूखे पेट भजन नहीं हो सकता तो फिर जंग तो बहुत दूर की बात है अब न्यूस में ग लोगों का खाना कैसे बनता होगा और क्या बनता होगा आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि इंडियन आर्मी का खाना कैसे बनता है जंग के दोरान या बॉडर वाली जगहों पर खाना कैसे पहुँचाया जाता है और डाइट कैसी होती है तो बने रह अगर हमारे सेनिक भूके पेट रहे तो जंग नहीं लड़ पाएंगे भारती सेना में खाने को लेकर बहुत सारी बातों का ध्यान रखा जाता है क्योंकि हमारे फौजीयों की देखरेक करने वालों को पता है कि अगर उन्हें भर पेट खाना नहीं मिला तो वे अच्छे से अ देखी ही होगी उसमें उस रेजिमेंट के साथ एक खान सामा रहता है बौडर फिल्म में खान सामे का रोल कुल भूशन खरबंदा ने किया था ऐसे ही भारती सेना की हर रेजिमेंट और टुकडी के साथ एक खान सामा और एक रसोईयों की टीम होती है जो सेना के साथ चलती ताकि हमारे सैनिको को ताजा और गरम खाना मिल सके सैना की आर्मी सर्विस कौप का यानि की ऐसे गाओं का खाने पिने के इंतिजाम करने में इंपॉर्टेंट रोल रहता है हर यूनिट को राशन और खाने पिने का सामान अलग से मिलता है यहां तक कि जब सैनिक जंग के मैदान में होते हैं तब भी हर कमपनी के साथ खाने पीने का सामान रहता है और खानसा में खाना पकाते हैं जिससे सैनिकों को ताजा अपनी पसंद का खाना मिलता रहे खान सामा का ये रोल होता है कि वो सैनिकों को तीन टाइम का खाना मुहया करवाए इसके साथ ही स्नैक्स और चाय का भी अरेंजमेंट करे अब बात करें उन रेजिमेंट या सैना की टुकडियों की जो एक जगा से ओपरेट की जाती है जिने बटालियन कहा जाता है जहांपर प्रॉपर आर्मी शेफ और कुक्स होते हैं जो लंगर के लिए खाना बनाते हैं जिसमें पूरी तरह से निउट्रिशन और डाइट प्लान का ध्यान रखते हुए खाना बनाया जाता है और वेज नॉन वेज दोनों तरह का खाना हमारी सेना को दिया जाता है अब हम सेना की उस रेजिमेंट की बात करेंगे जिने हम B.S.F. यानि Border Security Force के नाम से जानते हैं आखिर उनका खाना कैसे पहुँचता होगा तो सबसे पहले शेहरों से सबजियां, फल, दाल, चावल, मास, अंडा, आटा और बाकी खाने पीने के सारे सामान food container वाले ट्रकों में भर कर उस जगा तक पहुँचाया जाता है जहां सेना ने अपना कैम्प लगाया है अगर ट्रक वहां तक किसी कारणवश नहीं पहुँच पाते हैं तो वहां हेलिकॉप्टर के जरिये कैम्प के नजदीक जगा पर सामान गिरा दिया जाता है बाद में सेना के जवान उन्हें लोकल पब्लिक ट्रांस्पोर्ट या घोडे पर लाद कर अपने कैम्प तक ले जाते हैं और वहां उनके साथ गए कुक्स उन सामान से खाना तयार करते हैं एसी फोर्स की सारी मेन्यू तयार की जाती है सौ से देड़ सो सेनिकों में उनके साथ दो कुक होते हैं जो सूबे के नाश्टे से लेकर रात का गरम खाना तक प्रोवाइट करते हैं भारती सेना भारत में जिस कोने में भी हो सपलाई को रोह तक अपने स्टोर याड़ पर राशन पहुँचाती है ताकि सेना के हर किचन में मैस हाउस तक पोश्टिक आहार पहुँच सके जंग के दोरान जो सेना मोर्चे से हट नहीं सकती उन्हें खाना इंसुलेटेट केसेस में पैक करके प्रोवाइट किया जाता है युद्ध के दोरान सेना की डाइट में एनरजी बार्स और एनरजी ड्रिंक्स भी शामिल होती है आईए बात करते हैं सैनिको की डाइट की तो सुबेच चाय, कॉफी और नाश्टे में पूरी और पराठे दिया जाते है प्रोपर मील में दाल, चावल, रोटी, सबजी और भरपूर सलात दिया जाता है और रात में सैनिको को हलका खाना दिया जाता है सैनिको का खाना मेन्यू शेडियूल के हिसाब से बनता है हफते में दो बार नॉन्वेज दिया जाता है और जो सैनिक नॉन्वेज नहीं खाते हैं, उनके लिए पनीर या दूज जैसी चीजें होती हैं, ताकि भरपूर मात्रा में उन्हें प्रोटीन मिलता रहे, फौजीयों को हर जंग के लिए तैयार किया जाता है, और उसी के हिसाब से उनकी फिजिकल एक्टिविटी करवाई जाती है, जिस वज़े से हर रोज जवानों की डाइट और खाने का पूरा ध्यान रखा जाता है, कि कोई वीक ना हो, उनके खाने की कमी से कोई बिमार ना पड़े, जवानों के खाने में फल और जूस शामिल होते हैं, ताकि शरीर में हमेशा उर्जा और स्फूर्ती बनी दोस्तों कि आप जानते हैं, कि फौजीयों के जो कुक होते हैं, उनकी भी सेना में भरती और ट्रेनिंग प्रोसेस नॉर्मल सेनिकों की तरह ही होती है, और उन्हें भी कमपलसरी ट्रेनिंग लेनी होती है, क्या पता कब युद्ध जैसे हालात हो जाएं, और उन्हें भी ब भारती सेना विश्व की दूसरी सबसे बड़ी सेना मानी जाती है अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी सेना को किन हालातों का सामना करना पड़ रहा होगा हर हालात में कैसे भी हमारे देश के जवान हमारे देश की रक्षा करने में कभी पीछे नहीं हटते और सिपाहियों के लिए अलग समझदार को इशारा काफी है पौश्टिक खाने और स्वादिष्ट खाने में अंतर होता है हमारे सैनिक देश के सबसे ठंडे इलाके और खून सुखा देने वाली गर्मी में भी तैनात रहते हैं तो जरूरी नहीं है कि उन्हें हमेशा एक तरह का ही खाना मिले या फिर अच्छा खाना ही मिले हमारे घर पर भी अगर चार लोगों का खाना बनता है तो जरूरी नहीं कि वो रोज टेस्टी बने कड़वा स्वाद इधर उधर हो ही जाता है हमारे पास यह प्रिविलेज है कि हम कह सकते हैं कि आज का खाना अच्छा नहीं बनाए मैं कुछ और खालूँगा पर हमारी सेना को गवाई युद्ध की स्थिती में वो कड़वा खाना भी खाना पड़ता है जो खाने लायक भी नहीं होता या कभी कभी बस कैलोरीस के लिए और जिन्दा रहने के लिए खाना खाना पड़ता है हाला कि दरसल लद्दाक का एक बड़ा हिस्सा यानि ठंडा रेगिस्तान है इसके चलते हैं यहां सबजी हो या फल यहां बेहद मुश्किल से मिलते हैं लेकिन देश के दूर दराज और बेहद उचाई पर होने के चलते कई महीनों तक यह इलाका देश के बाकी हिस्सों से कटा रहता है ऐसे में चीन सीमा हो या कारगिल दरास या फिर पाकिस्तान से सटा सियाचेन इलाका वहां सैनिकों को ताजा भोजन मुहया कराना एक बड़ी चुनोती था यहां तक की जो फल और सबजी मैदानी क्षित्रों में आसानी से उख जाते हैं वो यहां नहीं उख पाते हैं पर हमारे जवानों को ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है जिसकी वज़ा से वो किसी भी स्थिती में सर्वाइव कर लेते हैं ये सारी बाते जानने के बाद इंडियान आर्मी के लिए आपके दिल में कहीं न कहीं इज्ज़त और बढ़ गई होगी तो इंडियान आर्मी के लिए एक लाइक तो बनता है तो दोस्तों आप हमारे देश के सेना जवानों के बारे में क्या कहना चाहेंगे हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और हाँ अगर आप भी आर्मी लवन हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए बाई बाई